तो इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है ज्योतिषी श्रुति जी, तो आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
और प्रधानमंत्री के जन्मदिन के अवसर पर मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि हमारे प्रधानमंत्री के सितारे क्या कहते हैं।
देखिए, माननीय मोदी जी को सबसे पहले तो जन्मदिन की बहुत सारी बधाई, बहुत सारी शुभकामनाएं और इतनी अच्छी बातें सबने बोली, सुनकर एकदम मन खुश हो गया। कविताएं भी सुनी, गाने भी सुने, बातें भी सुनी, बहुत बढ़िया रहा। सितारों में सितारा कहा जाता है तो वो मोदी जी के लिए कहा जाएगा कि जिसे कहते हैं ना, सितारों में यदि कोई सितारा है जो चमकता है, जो रोशन होता है, जो पूरे आभा मंडल को रोशन कर देता है, जो पूरे सौर मंडल को रोशन कर देता है, वो मोदी जी का है। मोदी जी की कुंडली बहुत ज़बरदस्त है। मोदी जी की कुंडली में अगर देखा जाए तो मंगल चंद्र की युति बैठती है, यानी कि लक्ष्मी नारायण योग बना हुआ है और वो योग बना हुआ है वृश्चिक राशि में। बहुत शॉर्ट में बताऊंगी मैं, तेरह अक्टूबर से चालीस दिन तक ये बहुत स्ट्रेटेजिक डिसीशंस लेंगे, बहुत स्ट्रॉन्ग डिसीशंस लेंगे और ख़ासकर चाइना अक्रॉस बॉर्डर्स और इंडो पाक बॉर्डर्स से लेकर सेना डिप्लॉयमेंट से लेकर कहीं ना कहीं एक मेजर निर्णय के तौर पर लेकर आएंगे और बहुत बढ़िया तरीके से डिफेंस से जुड़ा कोई मामला करेंगे। मोदी जी की कुंडली बहुत प्रभावशाली है। इनका भाग्य का स्वामी जो है वो लग्न में बैठ गया है, तो भाग्य इनका पूर्णतः साथ देगा। इनिशियल स्ट्रगल रही होगी, लेकिन ये सेल्फ मेड मैन, पुरुषार्थ द्वारा बनी हुई कुंडली है ये। जनवरी के महीने से थोड़ा सा भारी हो जाएगा क्योंकि अढ़ैया लग जाएगी, तो मदर की हेल्थ को लेकर थोड़ी सी दिक्कत होएगी और होम फ्रंट पे थोड़ा अटेंशन लगेगा। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स बढ़ेंगे अप्रैल ऑनवर्ड्स। तो अगर हम देश की बात करें, मोदी जी के नेतृत्व में एफडीआई बढ़ेगा हमारा अप्रैल के महीने से और एक नई फॉरेन पॉलिसी और कैबिनेट एक्सपेंशन अप्रैल 23 के बाद होगा। 12 अक्टूबर के बाद इनकी बातें, इनके शब्द इंटरनेशनली माने जाएंगे, तो ग्लोबली इनकी प्रशंसा होगी, जो कि अभी भी होती है, जिसमें अभी भी कोई कमी नहीं है। लेकिन हाँ, इनकी कम्युनिकेशन को लेकर बहुत सराहना की जाएगी। फोर्टीन्थ मई के बाद बहुत बढ़िया रहेगा इनके लिए, होम स्टेट के लिए, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है उसके लिए, और एक नए मंदिर कॉरिडोर का निर्माण का जो नींव रखी जाएगी वो फोर्टीन्थ मई के बाद रखी जाएगी।
ज्योति, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतने अच्छे अंदाज में आपने सब बताया। तो मुझे जो लग रहा है ओवरऑल कि आने वाला जो साल है हमारे लिए, क्योंकि प्रधानमंत्री का भी साल हमारे देश के हित से जुड़ा हुआ है, तो ये जो हमारा आने वाला साल है ये अर्थव्यवस्था में, डिफेंस में और एक और मंदिर मंदिर की नींव रखने में जो है ये कामयाब इस वक्त नजर आ रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।